Vladimir Ilyich Ulyanov, जिन्हें Lenin के नाम से जाना जाता है, इतिहास के इतिहास में एक प्रमुख व्यक्ति थे। उनका जन्म 22 अप्रैल 1870 को हुआ और 21 जनवरी 1924 को उनका निधन हो गया। उनकी विरासत एक रूसी कम्युनिस्ट क्रांतिकारी के रूप में उनकी भूमिका से अमिट रूप से जुड़ी हुई है। अथक कार्यकर्ता और एक गहन राजनीतिक सिद्धांतकार। Lenin बोल्शेविकों के क्रांतिकारी मार्ग को आगे बढ़ाते हुए उनके अगुआ के रूप में उभरे। 1917 से 1924 में अपने निधन तक उन्होंने सोवियत रूस में राष्ट्रपति के प्रमुख की उपाधि धारण की और बाद में 1922 से 1924 तक सोवियत संघ का पद संभाला। उनके नेतृत्व में रूस आधिपत्य के तहत एक एकल-दलीय कम्युनिस्ट राज्य में बदल गया। रूसी कम्युनिस्ट पार्टी Lenin का वैचारिक आधार मार्क्सवाद में निहित था और उन्होंने राजनीतिक सिद्धांत तैयार करके इसकी व्याख्या की जिसे अब लेनिनवाद के नाम से जाना जाता है। Lenin का जन्म सिम्बीर्स्क में एक विशेषाधिकार प्राप्त मध्यमवर्गीय परिवार में हुआ था। हालांकि उनके जीवन में एक महत्वपूर्ण क्षण तब आया जब उनके बड़े भाई को 1887 में मौत की सजा का सामना करना पड़ा। इस घटना ने Lenin को रूस के क्रांतिकारी समाजवादी परिवेश में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। रूसी साम्राज्य पर शासन करने वाले दमनकारी ज़ारवादी शासन के खिलाफ विरोध करने के लिए उन्हें कज़ान इंपीरियल विश्वविद्यालय से निष्कासित कर दिया गया था। आगामी वर्षों में उन्होंने खुद को अपनी पढ़ाई के लिए समर्पित कर दिया और अंततः कानून की डिग्री हासिल की। 1893 में Lenin सेंट पीटर्सबर्ग में स्थानांतरित हो गए और एक प्रमुख मार्क्सवादी कार्यकर्ता बन गए, जिन्होंने शहर के बढ़ते समाजवादी आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। 1897 में उन पर राजद्रोह का आरोप लगाया गया और तीन साल बाद उन्हें शुशिन्स्कॉय में निर्वासित कर दिया गया, जहां उन्होंने नादेज़दा क्रुपस्काया के साथ शादी कर ली। निर्वासन के बाद Lenin ने पश्चिमी यूरोप का रुख किया और मार्क्सवादी रूसी डेमोक्रेटिक लेबर, जिसे श्रम की मुक्ति समूह के रूप में भी जाना जाता है, में एक प्रमुख व्यक्ति बन गए। 1903 में उन्होंने उस फूट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जिसके कारण बोल्शेविकों और मेंशेविकों के बीच विभाजन हुआ, जिनका नेतृत्व जूलियस मार्टोव ने किया था। Lenin बाद में समाजवादी क्रांति के लिए अधिक कट्टरपंथी दृष्टिकोण की वकालत करते हुए बोल्शेविक गुट के नेता बन गए। रूस की 1905 की क्रांति की उथल-पुथल भरी घटनाओं के दौरान Lenin ने सक्रिय रूप से विद्रोह को बढ़ावा दिया, जिससे आने वाले भूकंपीय बदलावों के लिए मंच तैयार हुआ।
जैसे ही प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ, उन्होंने अपने कट्टर मार्क्सवादी विश्वासों के अनुरूप अंतर्राष्ट्रीय सर्वहारा क्रांति में शामिल होने के लिए रूस के लिए उत्साहपूर्वक अभियान चलाया। लेनिन का मानना था कि यूरोप में पूंजीवादी शक्तियों को उखाड़ फेंकना समाजवाद की स्थापना के लिए एक आवश्यक अग्रदूत था। 1917 की फरवरी क्रांति के बाद लेनिन रूस लौट आए, जिसमें जार का त्याग और एक अनंतिम सरकार की स्थापना हुई। उनकी वापसी रूसी इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ थी, क्योंकि उन्होंने अक्टूबर क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिसमें बोल्शेविकों ने नई सरकार से सत्ता छीन ली थी। साम्यवादी आदर्शों के प्रति लेनिन की अटूट प्रतिबद्धता के कारण बोल्शेविक शक्ति तेजी से मजबूत हुई और अंततः एक नए समाजवादी राज्य का गठन हुआ। लेनिन के नेतृत्व में रूस में गहरा परिवर्तन आया। रूसी कम्युनिस्ट पार्टी के नेतृत्व में देश एक दलीय कम्युनिस्ट राज्य में परिवर्तित हो गया। लेनिनवाद, लेनिन द्वारा स्वयं विकसित एक राजनीतिक सिद्धांत, मार्गदर्शक विचारधारा के रूप में कार्य करता था। इस प्रणाली ने व्यापक सोवियत संघ के लिए आधार तैयार किया, जो 20वीं शताब्दी के दौरान एक प्रमुख वैश्विक खिलाड़ी के रूप में उभरा। संक्षेप में, व्लादिमीर लेनिन का जीवन मार्क्सवाद के सिद्धांतों के प्रति अथक समर्पण और साम्यवादी क्रांति की भावुक खोज से चिह्नित था। अशांत रूसी साम्राज्य में उनके प्रारंभिक वर्षों से लेकर अक्टूबर क्रांति और उसके बाद सोवियत रूस और सोवियत संघ की स्थापना में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका तक इतिहास के पाठ्यक्रम पर लेनिन का प्रभाव अतुलनीय है। उनकी विरासत क्रांतिकारी उत्साह के प्रतीक और समाजवादी आदर्शों के चैंपियन के रूप में कायम है।